दोस्तों, आप सभी का हमारे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोग घर में बैठ के बोर हो रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि आज आप लोग इस वीडियो में कुछ सबसे रोमांचक राइड देखने जा रहे हैं। जैसे कि अब ये कमाल के स्लाइड के राइड को देखे, जिसे करने के लिए लोगों को पूरे 45 मिनट से भी ज्यादा रुकना पड़ता है और ऊपर पहुँचने के बाद यहाँ से नजारा सच में काफी ज्यादा माइंड ब्लोइंग भी होता है। तो लोग जब ये स्लाइड करने के लिए ट्यूब पर बैठ जाते हैं तो उन्हें एस्केलेटर से आगे बढ़ाया जाता है और इसी की वजह से राइड के शुरुआत में ही यह स्लाइड कुछ ज्यादा ही तेज हो जाता है और अचानक ही यह स्लाइड के बीच में सब कुछ अंधेरा हो जाता है, इसलिए लोगों को भी यहाँ पर काफी ज्यादा डर भी लगने लगता है। तो क्या आप लोग इस कमाल के स्लाइड में जाना पसंद करेंगे? नीचे comment कर बताइए।
नंबर एक, जैसे कि आप लोगों ने बहुत सारे फ़िल्मों में समुद्र में ऑक्टोपस को हमला करते हुए देखा ही होगा, पर ऐसा ही राइड ये वाटर कोस्टर राइड है, जिसमें राइड पानी के ऊपर यहाँ से शुरू होता है और चारों तरफ़ ऐसे पत्थर बनाए गए हैं। और जब लोग पानी के फ्लो से आगे जाते हैं तो लेफ़्ट साइड में ऐसा ऑक्टोपस का स्टैचू बनाया गया है, जिसमें ये ऑक्टोपस के हाथ और आँखों को रिमोट कंट्रोल से हिलाया जाता है, इसलिए कुछ लोग इसे नज़दीक से देखे काफ़ी डर भी जाते हैं। और उसके बाद ये कोस्टर राइड की स्पीड काफ़ी बढ़ जाती है, जिससे लोग इसे ऊपर से नीचे काफ़ी तेज़ी से जाते हैं। पर यह राइड में सबसे खास बात यह ऑक्टोपस का स्टैचू है। अब ये टॉप स्पिन राइड को देखिए, जो कि ऐसा राइड बहुत जगह पर मौजूद है, पर उनमें से सबसे भयानक ये है, क्योंकि इसमें लोगों को सीट पर बैठाकर उन्हें से ऊपर से नीचे तेज़ी से घुमाया जाता है, और ऐसे ऊपर से नीचे होते समय लोग चारों तरफ़ स्पिन भी करते हैं, जो कि राइड के नीचे पानी भी मौजूद है, जिसमें जब लोग नीचे आते हैं तो पानी में ही रिमोट कंट्रोल शार्क मौजूद रहता है, और ये शार्क को बिल्कुल असली शार्क जैसा ही बनाया गया है, क्योंकि यह रिमोट कंट्रोल से हिलता रहता है, और इसलिए जब लोग नीचे घूमते हुए शार्क को नज़दीक से देखते हैं तो बहुत लोगों की फट जाती है, जो कि यह वीडियो में दिखने में ही काफ़ी खतरनाक लग रहा है। तो सोचो असली में यह कितना खतरनाक होगा, जिसमें ऐसा करने के लिए काफ़ी मेंटेनेंस लगता था, इसलिए अब यह पुल फीचर को निकाल दिया गया है। नंबर दो, दोस्तों यह पार्क भी जुरासिक पार्क की तरह ही है, जो कि ऑस्ट्रिया में मौजूद है, जिसमें डायनासोर के कई सारे स्टैचूज बनाए गए हैं और लोगों को उसके पास जाकर फ़ोटो खिंचवाना काफ़ी पसंद होता है, जहाँ पर ऐसा छोटा सा पाउंड बनाया गया है और उसी के अंदर ऐसा रिमोट कंट्रोल वाला मॉन्स्टर भी मौजूद है, जो कि ये मॉन्स्टर रिमोट के ज़रिए ऐसा धीरे धीरे ऊपर उठते रहता है और इसे इतना खतरनाक बनाया गया है कि बहुत सारे बच्चे इसे देखे काफ़ी डर जाते हैं। जो कि कुछ ऐसा ही चीज़ यह जापान के पार्क में भी मौजूद है, जहाँ पर नदी में ऐसा मॉन्स्टर निकलते रहता है और इसे टीरेक्स जैसा बनाया गया है, जो कि इसका डिज़ाइन इतना कमाल का है कि यह दूर से काफ़ी डरावना लगता है। और बस इतना ही नहीं, बल्कि इसके मुँह से ऐसा धुआँ भी निकलते रहता है। नंबर तीन, अभी थाईलैंड के सफारी पार्क में बहुत सारे जानवर मौजूद है, जिसमें जानवरों के अलावा वाटर राइड भी मौजूद है, जो कि पानी पे लोग राइड करते हुए जाते हैं और वहीं पर बहुत सारे जानवरों के मूर्तियाँ भी बनाई गई हैं, जहाँ पर एक नहीं बल्कि बहुत सारे जानवरों के प्रजातियों के मूर्तियाँ देखी जा सकती है, जिसमें से कुछ हिलते भी है। और जैसे ही लोग ये राइड खत्म कर रहे होते हैं, तभी नकली शार्क को ऐसा ऊपर कर दिया जाता है, जिसमें शार्क का मुँह खुला जैसा बनाया गया है। इसलिए जब लोग ये अचानक से देखते हैं तो उन्हें काफ़ी मज़ा भी आने लगता है और इसके बाद आखिरकार ये राइड खत्म हो जाता है।
नंबर चार, अगर आप लोगों ने किंग कॉन्ग देखा होगा तो यह राइड आपको काफी पसंद आएगा, क्योंकि ये राइड में इतना बड़ा गोरिल्ला को बनाया गया है और उधर ही वाटरफॉल भी होते रहता है, जिसमें यह बड़े गोरिल्ला के आंखें रंग बदलते रहते हैं और उसके अलावा इसका मुंह भी हिलता रहता है, जो कि इसी की वजह से अनोखा राइड लोगों को काफी पसंद आता है। नंबर पाँच, दोस्तों अब यह सीडर पॉइंट अपने कोस्टर राइड के लिए काफी प्रसिद्ध है, जिसमें तेज कोस्टर से लेकर काफी ऊंचे कोस्टर राइड भी मौजूद है। पर अभी इसमें एक अनोखा वाटर अट्रैक्शन खोला गया है, जिसमें जब लोग यहाँ से शुरू करते हैं तो उन्हें बहुत सारे अनोखे चीज दिखने को मिलता है। और उसी में से एक ये है जिसे देख के ऐसा लगता है कि एनाकोंडा ने बोट पर हमला कर दिया है और उसे रिमोट से हिलाया जाता है ताकि लोगों को असली स्नेक का फील मिलते रहे। और आखिरकार इसके बाद यह राइड खत्म हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं।